एक तीसरी कंपनी का नाम बताता हूँ, उसका नाम है नोवार्टिस, ये भारत में आई, तो इनोंने जो पूझी निवेश भारत में किया, वो करीब करीब 15 लाख रुपई के आसपास का इनका पूझी निवेश है, इनिशियल पेड़ अप कैपिटल, और आज हिंदुस्तान में इस कंपनी का नेट प्रॉफिट, जो ये कमाकर अपने देश में ले जा रही है, वो 94 करोड, 46 लाख रुपई है हर साल का, एक साल का 94 करोड, दो साल का लगबग 200 करोड के आसपास हो गया, तीन साल का 300 करोड के आसपास, और इस कंपनी को काम करते हुए 40 साल हो गया इस एक और कम्पनी का नाम बताता हूं, हॉलेड की एक कम्पनी है, उसका नाम है फिलिपस, यह टेलिविजन बेचती है, बल बेचती है, ट्यूब बेचती है, इलेक्ट्रोनिक्स के सामन बेचती है। इस कम्पनी ने भारत में जब व्यापार शुरू किया था तो एक करोड़ पचास लाख रुपई की इसने पूंजी लगाई थी. अब इस कम्पनी का एक साल का जो नेट प्रॉफिट है, जिसको ये कम्पनी लूट कर हॉलेंड ले जा रही है, वो एक सो नबे करोड़ है. एक करोड पचास लाक रुपए से व्यापार शुरू किया और एक सो नब्बे करोड रुपए हर साल ये भारत से लेके जा रहे है और एक साल में एक सो नब्बे करोड दो साल में तीन सो असी करोड और फिर तीन साल में चार साल में और इस कमपनी को काम करते हुए भी भारत में 45-50 साल हो गया है लगबग हजारों करोड रुपए इसने भी लूट लिया है ऐसी एक और कंपनी बताता हूँ टायर बेचने वाली एक कंपनी है गुडियर उसका नाम है मूलत अमेरिकन कंपनी है इसने भारत देश में जब व्यापार शुरू किया तो पूझी लगाई 2 करोड 37 लाक रुपए अब ये कंपनी हर साल में जो लूट कर ले जा रही है यहां से वो 40 करोड रुपए हर साल वो यहां से नेट प्रॉफिट के रूप में लेके चले जाते है फिर इसी तरह से और एक कंपनी है ब्रिटिश कंपनी है जिसका नाम है गलैक्स को दवा बेचती है दवा के छेतर की ये बड़ी कंपनी मानी जाती है इनका जो पेड़ अप कैपिटल है करीब 8 करोड 40 लाक रुपए से इन्होंने व्यापार शुरू किया इस हिंदुस्तान में और आज ये कंपनी हर साल जो नेट प्रॉफिट कमा के ले जाती है वो 537 करोड 66 लाक रुपए है एक और कंपनी है उसका नाम है फाइजर ये अमेरिकन कंपनी है दवा बेचती है बहुत बड़ी कंपनी है इसने भारत में व्यापार शुरू किया था 2 करोड 90 लाक रुपए से और आज इस कंपनी का नेट प्रॉफिट हमारे देश से जो ये कमा रहे हैं वो 338 करोड रुपए है फिर ऐसे ही एक और कंपनी है उसका नाम है एबॉट इंडिया लिमिटेट ये कंपनी भारत में आई तो इन्होंने पूझी निवेश किया था 1 करोड 40 लाक के आसपास अब इस कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है जो यहां से कमा के ले जा रहे हैं हर साल का 68 करोड रुपए फिर और एक कंपनी है जो सिगरेट बेचती है हिंडुस्तान में सबसे ज़्यादा भारत में और सिगरेट बेचकर हिंडुस्तान के लोगों के फेफडे गलाती है लोगों को व्यसन करवाती है इस कंपनी का भारत देश में जो इनिशियल पेट अप कैपिटल है वो मात्र 37 करोड़ रुपए का है और इस कंपनी का एक साल का प्रॉफिट 3120 करोड़ रुपए का है एक साल का प्रॉफिट और इसको भारत में काम करते हुए करीब करीब साट साल हो गए कुल 38 करोड़ रुपए लगाकर इस कंपनी ने लाखों करोडों रुपए यहां से लूट लिये और आप जानते हैं भारत में कि लगबग 5 लाख लोग हर साल कैंसर से इस देश में मर जाते हैं उन कैंसर से मरने वालों के इलाज पर जो खर्च होता होगा वो भी इस कंपनी के कारण हमारे समाज का कितना बड़ा हिस्सा है पहले सिग्रेट बेचना लोगों को कैंसर से मारना फिर इस देश का पैसा लेके विदेशों में चले जाना फिर इस देश में सबसे बड़ा अत्याचार जो यह कंपनी करती है आपको मालूम है सिग्रेट बनाने के लिए कागज लगता है और सिग्रेट का कागज सबसे ज़्यादा कीमती कागज होता है और सिग्रेट के कागज को बनाने के लिए सबसे ज़्यादा पेड़ कटते हैं इस company की हर साल इस देश में 20 अरब से ज़्यादा cigarette बिकती है लगबग 14 करोड पेड हर साल ये company भारत में कटवा देती है हम हिंदुस्तानी लोग पेड लगाते हैं परियावरण की रक्षा करने के लिए परियावरण की शुद्धी करने के लिए लेकिन दुख और दर्द इस बात का है कि वो पेड को ITC company कटवा देती है तो ये मैंने कुछ उधारण दिये ये सूची बहुत लंबी है मैंने कुछ प्रमुक कंपनियों के नाम लिए क्योंकि ये नाम आप जानते है ऐसे 5000 नाम है हर एक कंपनी का एक एक आकड़ा हमारे पास है किसी कंपनी ने 2 करोड की पूझी लगाई और वो हर साल 180 करोड कमा रही है उसका नाम है बाटा बाटा की भारत में 2 करोड की पूझी है इनिशियल पेड़ अप कैपिटल और एक साल का उसका नेट प्रॉफिट 180 करोड रुपई का है इस देश इसी तरह से नैसले एक कंपनी है इसी तरह से हिंदुस्तान में 5000 से ज़्यादा कंपनिया है थोड़ी थोड़ी पूझी लाकर थोड़े थोड़े पैसे लाकर 10-20-50 लाक रुपई के और वो करोडों करोडों नहीं सेक्डों करोडों रुपई हजारों करोडों रुपई यहां से ले जा रहे है तो वास्तविकता ये है कि पूझी विदेशों से भारत में नहीं आ रही है भारत की पूझी विदेशों में जा रही है और यही कारण है कि जैसे जैसे विदेशी कमपनियां भारत में बढ़ रही है भारत की गरीबी बढ़ती चली जा रही है मैं आपको गरीबी के साथ इसको जोड़के बताता हूँ अगर आप एक मिनट के लिए ये मान लीजे भारत सरकार का तर्क कि विदेशी कमपनियों के आने से पूझी आती है अगर हमारे देश में पूझी बढ़ती है तो गरीबी कम होनी चाहिए स्वाबाई भी गरूप है ना लेकिन मैं आपको बताता हूँ 1947 में जब भारत आज़ाद हुआ तब इस देश में एक विदेशी कमपनी को हमने भगाया था जिसका नाम था इस्ट इंडिया लेकिन दो साल के बाद इस देश की सरकार ने 126 विदेशी कमपनीओं को बुला लिया अब उने 126 कमपन्यों के आने के समय इस देश में गरीबों की संख्या थी लगबग 4.5 करोड सरकार के आखडे सरकार कहती थी कि 1947, 47 में गरीबों की संख्या लगबग 4.5 करोड के आसपास है तो साड़े चार करोड की गरीबों की संख्या थी, जब 126 विदेशी कमपनिया भारत में आई, अब हमारे देश में विदेशी कमपनियों की संख्या बढ़कर 5000 हो गई, आजादी के दूसरे ही साल में 126 कमपनिया, अब आजादी के 62-63 साल के बाद 5000 विदेशी कमपनिया, तो भारत सरकार के ही आकड़े हैं कि इस समय गरीबों की संख्या हमारे देश में है 84 करोड आजादी आई थी तो गरीबों की संख्या थी लगबग 4.5 करोड अब आजादी के 62 साल के बाद गरीबों की संख्या हो गई 84 करोड इसका माने गरीबों की संख्या में ज़्यादा व्रद्धी हुई होगी इसलिए गरीबों की संख्या में व्रद्धी हुई है क्योंकि 5000 कमपनियों ने लूटा है इस देश को पहले लूटती थी एक कमपनी इस्ट इंडिया तब हम गरीब हुए दुनिया में अब लूटने दूसरा तर्ख जो हमारी सरकार देती है हमारी सरकार का दूसरा तर्ख है कि जब भी विदेशी कमपनिया आती है तो हमारा एक्सपोर्ट बढ़ता है निर्याद बढ़ता है कोशिश की है हमने पिछले हिंदुस्तान के 62 साल के निर्याद के आंकड़े इकठे करें और वो निर्यात के आंकड़े हमें मिल गए भारत सरकार के विविन मंत्रालियों से और रिजर बैंक ओफ इंडिया की लाइब्रेरी की मदद से भारत के पिछले 62 साल के निर्यात के आंकड़े मिल गए और पता ये चल रहा है कि जैसे जैसे विदेशी कमपनियां भारत में आ रही है निर्यात हमारा कम हो रहा है जब विदेशी कमपनियां नहीं थी इस देश में तब हम बहुत ज़्यादा निर्यात करते थे और जब से विदेशी कमपनियों का आना शुरू हुआ निर्यात घटता जा रहा है एक्सपोर्ट कम होता जा रहा है मैं आपको एक जानकारी दूँ, हमारे देश में जब एक ही विदेशी कमपणी थी इस्ट इंडिया, सिर्फ एक कमपणी थी अंग्रेजों की, उस समय सारी दुनिया में हम निरियात करते थे, और हमारा निरियात कितना होता था, सन 1813-1840 के बीच में अंग्रेजों की सरकार ने भारत का स सर्वेक्षण कराये, और कई सर्वेक्षण कराये, आर्थिक सर्वेक्षण कराये, सिक्षा का सर्वेक्षण कराया, चिकित्सा का सर्वेक्षण कराया, भारत के लोगों की सामाजिक इस्थिती क्या है, उसके सर्वेक्षण कराये, तो 1813-1840 के बीच में जो बिबिन सर्वे और ध्यान रखने की बात है कि यह हमारा निर्यारत East India Company नहीं करती थी हम खुद करते थे East India Company तो क्या करती थी हमारे देश में आकर अपने देश का कुछ माल बेचते थे और जो वो बेचा हुआ माल है उसको संतुलित करने के लिए यहां से कुछ खरीद के अपने देश में ले जाते थे तो उनका निरियात तो मामूली सा होता था कोई बहुत जादा नहीं था मैंने तो कुल निरियात के आंकड़े निकाले अठारे सो चालीस के तो भारत का कुल निरियात अगर सो रुपई का होता था तो इस्ट इंडिया कमपनी का निरियात उसमें तीन रुपई साथ पैसे का होता था बस तीन दशमलव छे प्रतिशत अंग्रेजों के जमाने में इस बात को ठीक से समझिएगा हम भारतवासी भारत के व्यापारी भारत के उद्योग पती सीधे दूसरे देशों में जाकर अपना माल बेचते थे अगर सो रुपई का तो इस्ट इंडिया कमपनी भारत से माल खरीद कर विदेशों में बेचती थी 3.60 पैसे का माने हमारे कुल निरियात का 3.6% निरियात East India Company किया करती थी ये थी हमारी आजादी के पहले की स्थती जब एक कमपनी इस देश में थी अब हमारे देश में कमपनीों की संख्या बढ़के 5000 हो गई तो क्या होना चाहिए? निरियात बढ़ना चाहिए पहले एक कमपनी इतना निरियात करती है तो 5000 कमपनीों के दोरा तो ज़्यादा निरियात होना चाहिए लेकिन आखड़े बता रहे हैं कि हमारा निरियात आजादी के पहले जतना ज़्यादा था आजादी के 62 साल के बाद बहुत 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 कम होता चला गया अब मैं कुछ-कुछ साल के हिसाब से बताता हूँ हमारा निर्यात 33 प्रतिशत था 1840 तक फिर उसके बाद 1938 तक आते आते दुनिया के बाजार में हमारा निर्यात हो गया 4.5 प्रतिशत फिर 1950 के आते आते हमारा निर्यात हो गया 2.2 प्रतिशत फिर 1955 तक आते आते दुनिया में निरियात हो गया 1.5 प्रतिशत फिर 1960 तक दुनिया में हमारा निरियात हो गया 1.2 प्रतिशत फिर 1965 तक हमारा निरियात हो गया 1 प्रतिशत फिर 1970 तक सारी दुनिया में हमारा निरियात हो गया 0.7 प्रतिशत फिर 1975 तक हमारा निर्यात हो गया, 0.5 प्रतिशत, फिर 1980 में हमारा निर्यात हो गया, 0.1 प्रतिशत, फिर 1990 में हमारा निर्यात हो गया, 0.5 प्रतिशत, और फिर 1991 में हो गया शूने दशमलब शूने चार पांच प्रतिशत फिर 92 में हो गया शूने दशमलब शूने चार दो प्रतिशत फिर 93 में शूने दशमलब शूने चार फिर 94 में शूने दशमलब तीन आठ और ऐसे चलते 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 अभी मैं 2008 और 2009 की बात करूँ तो दुनिया में हमारा निरियात है अभी 0.5 प्रतिशत माने आध्या प्रतिशत हमारा निरियात है दुनिया के बाजार में जब एक इस्रिंडिया कंपनी थी हम अंगरेजों के गुलाम थे तब निरियात था 33 प्रतिशत और अब 5000 विदेशी कमपनिया है तब दुनिया के बाजार में हमारा निरियात है 0.5 प्रतिशत आप बताईए निरियात कम हुआ है या बढ़ा है बहुत तेजी से कम हुआ है इसका मतलब क्या है इसका मतलब बहुत साफ है कि विदेशी कमपनिया भारत का निर्यात नहीं बढ़ाती है तो क्या बढ़ाती है विदेशी कमपनिया उल्टा काम करती है भारत में आकर भारत का आयात बढ़ाती है इंपोर्ट बढ़ाती है क्योंकि सभी विदेशी कमपनियों को भारत में निर्यात के ज़्यादा आयात कर भारत आगई अब वो अमेरिका की वस्तुओं को भारत में लेके आएंगे और बेचेंगे तो मुनाफ़ा अमेरिका को मिलेगा ना तो इसलिए उनकी कोशश ये रहती है कि अमेरिकन चीजों का आयात भारत में जादा से जादा बढ़ाया जाए ताकि भारत का मुनाफ़ा अम उनका, इसलिए वो कभी भी भारत का निरियाद बढ़ाने के लिए नहीं आते वो तो भारत का आयाद बढ़ाने के लिए इंपोर्ट बढ़ाने के लिए आते मैं और एक जानकारी दूँ आपको कि जब East India Company भारत में थी तो भारत का जो कुल निरियाद दुनिया में होता था उसका 3.6 प्रतिशत East India Company किया करती थी अब हमारे देश का जो कुल निरियाद दुनिया के देशों में होता है उसका 5.5% निरियात ही विदेशी कमपनिया करती है जबकि उनकी संख्या 5000 से ज़्यादा हो चुकी है माने वो हमारे देश का निरियात नहीं बढ़ा रहे हैं वो हमारे देश में जदा से जदा आयात करके सामन यहां लाकर बेच रहे हैं ताकि यहां से पैसा उनके देश में चला जाए और उनको उस पैसे से फाइदा हो ना कि भारत का निरियाद बढ़ाने से और एक दूसरी जानकरी देता हूँ जब जब विदेशी कंपनियां भारत में आती है उनका भारत सरकार के ऊपर दबाओ रहता है कि भारत की मुद्रा रुपई की कीमत को गिराया जाए मैं आपको पुरानी एक जानकरी देता हूँ जब हम आजाद हुए 15 अगस्त 1947 को तो हमारी जो मुद्रा है जिसको हम रुपिया कहते हैं और अमेरिका की मुद्रा जो डॉलर है वो दोनों बराबर थे एक रुपिया एक डॉलर के बराबर था 15 अगस्त 1947 को और हमारा जो रुपिया है और स्टरलिंग पाउंड है बिटेन का वो भी बराबर था एक रुपिया एक स्टरलिंग पाउंड फ्रांस की एक मुद्रा है उसका नाम है फ्रेंक तो भारत का एक रुपिया और फ्रेंक बराबर था जर्मनी की उस समय एक मुद्रा चलती थी ड्यूश मार्क तो ड्यूश मार्क एक और भारत का एक रुपिया बराबर था माने दुनिया के चार प्रमुक देशों की एक-एक मुद्रा का भारत के रूपई के साथ तुलना किया जाए तो बरावर था शास्त्री जी जब प्रधान मंत्री बने तो दो ढ़ाई साल तक एक भी विदेशी कमपनी नहीं आई क्योंकि शास्त्री जी की नीती थी, स्वदेशी की नीती, वो करीब 18 महीने इस देश में प्रधान मंत्री रहे, 18 महीने में उन्होंने कभी भी किसी विदेशी कमपनी को इस देश में नहीं आने दिया, एक और प्रधान मंत्री हुए इस देश में, मुरार जी देशाई, जिन ऐसे प्रधान मंत्री थी, शिरी मुरारजी देशाई जब प्रधान मंत्री बने थे न, उस समय कोका कोला नाम की अमेरिका की कमपनी भारत में बहुत बड़ा व्यापार करती थी, मुरारजी देशाई के उद्योग मंत्री हुआ करते थे जोर्ज फर्नन्डीज, तो जोर्ज कॉकाकोला कंपनी को एक notice दिया था वो notice में उन्होंने लिखा कि या तो आप तुरंत भारत छोड़ दीजीए नहीं तो हम आपकी पूरी संपत्ति का राश्विय करन्ट कर देंगे मने आपको पूरा भारत में मिला देंगे मने कोका कोला की सारी संपत्ती भारत की हो जाएगी तो कोका कोला कमपनी डर गई भारत छोड़के भाग गई इसी तरह से एक American कमपनी को भगाया उन्होंने उसका नाम था IBM और एक American कमपनी को भगाया ICL ऐसी कई विदेशी कमपनियों को भगाने वाले एकमात्र प्रधान मंत्री थे मुरारजी देशाई और एकमात्र उद्योग मंत्री थे जॉर्ज फर्नांडीज अब क्या हुआ, जन जन अजन कंपनियों को भगाया था मुराजी भाई देशाई ने और जोर्ज फरनांडीज ने, वो फिर से घुस गई इस देश, कोका कोला फिर से आगई, IBM फिर से आगई, ICL फिर से आगई और हुजारों हँजारों दूसरी कंपनियों को लेके आगई, तो मैं आपको बता रहा था, एतिहास एक बात वो ये, कि दो भारत के प्रधान मंतरी श्री लाल बहदुर शास्त्री और मुरार जी देसाई, इन्हों ने विदेशी कमपनियों को बढ़ावा नहीं दिया, बलकि उनको भगाया, बाकी सभी प्रधान मंतरियों ने विदेशी क कमपनियों को बुला कर उन्होंने यही कोशिश की, कि भारत का निरियाद बढ़े, भारत का निरियाद बढ़े, भारत का निरियाद बढ़े, निरियाद इस देश का बढ़ा नहीं, लगातार कम हुआ, और वो क्यों कम हुआ, वो एक बात गहरी है, जो जानने की है, वो ये कि भारत के ये दो प्रधान मंत्रियों को छोड़ कर एक तो मुरारजी देशाई और श्री लाल भादुर शास्त्री सभी प्रधान मंत्रियों ने भारत के रुपए की कीमत को गिराया बढ़ाया नहीं रुपए का अवमुल्यन किया रुपाई की ताकट बढही नहीं, रुपाई की ताकट को कम किया अब कीमत गिरते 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 आ गई है, अब 50 रुपाए एक डॉलर अब आप सोचिए कि 1947 में 1 रुपया 1 डॉलर अब 2009 में 50 रुपया 1 डॉलर इसका मतलब क्या है? 1947 में अगर हम अमेरिका को एक रुपई की चीज निरियात करेंगे तो हमारी आमंदनी होगी एक डॉलर अब 2009 में हमें अमेरिका को 50 रुपई की चीज निरियात करनी पड़ेगी तब आमंदनी होगी एक डॉलर माने जितनी चीज 1947 में बेच कर हम एक डॉलर कमाते थे अब उससे 50 गुना ज़्यादा चीज बेचनी पड़ेगी तब हमें एक डॉलर मिलेगा इसका माने निरियात की मात्रा हम कितनी भी बढ़ते चले जाएं लेकिन निरियात की आमंदनी हमारी हमेशा कम और कम और कम ही होती जाएगी क्योंकि रुपई की कीमत डॉलर की तुलना में गिरती चली जाएगी तो हमको जो गहराई से बात समझनी है वो ये कि विदेशी कमपनियों के आने के बाद सरकार जो रुपई का मुल्यन कर देती है उसके कारण निरियात लगातार गिरता जाता है तो कोई भी विदेशी कमपनी कितनी भी ताकत भी लगाएगी तो भी निरियात बढ़ेगा नहीं और वो वैसे भी कोई ताकत नहीं लगाने वाले इस देश का निरियात बढ़ाने के लिए तो हमारे दिमाग में ये इस पश्टता हो जानी चाहिए कि विदेशी कमपनियों के आने से बिलकुल निरियात नहीं बढ़ता है बलकि निरियात तो हमारी अपनी ताकत से बढ़ता है मैं एक बात फिर से आपके सामने दोहराना चाहता हूँ कि जो कुल निरियात हम दुनिया में करते हैं उसका लगबग 95 प्रतिशत निरियात हमारे स्वदेशी उद्योग वाले लोग करते हैं कारीगर करते हैं व्यापारी करते हैं स्वदेशी व्यापारी, स्वदेशी उद्योग पती, स्वदेशी कारीगर, स्वदेशी मजदूर जो पैदा करते हैं उससे हमारा 95 प्रतिशत निरियात है विदेशी कमपनियां तो मुश्किल से 5 प्रतिशत निरियात हमारा करती है इसलिए वो निरियात बढ़ने के लिए भारत में कभी नहीं आते अब और एक तीसरा तर्क है कि विदेशी कमपनिय आती है तो हाई टेक आता है इस देश में टेकनॉलजी आती है और टेकनॉलजी आएगी तो देश को तरक्की होगी विकास होगा तो तकनी की लाने के लिए विदेशी कमपनियों को बुलाए जाता है जो जो विदेशी कमपनियां भारत में आकर व्यापार करती है उनके जो समझोते हैं भारत सरकार से तो उसमें तक्नीकी किस तरह की आती है वो जानने के लिए हम लोगों ने जब दस्तावेज देखे तो मामला बिलकुल उल्टा नजर आया चित्र दूसरा ही नजर आया पता ये चला कि 90 प्रतिशत से जादा विदेशी कमपनिया कोई तक्नीकी लेके आती ही नए तो आप बोलेंगे वो क्या करते हैं वो शून ने तक्नीकी के छेतर में व्यापार शुरू करते हैं और उद्योग लगाते हैं जैसे मैं आपको बताओं साबून बनाने का काम है ये शून ने तक्नीकी का काम है इसमें विदेशी कमपनिया घुस गई हैं भारत में और खूब तरह के साबून बना बना के बाजार में बेच रहे हैं साबून बनाना कोई हाई टेक काम नहीं है उच्च तक्नीकी का काम नहीं है उसमें विदेशी कमपनिया गुसी हुई है जिनकी संख्या कम से कम पचास है हिंदुस्तान लीवर है, प्रोक्टर एंड गेंबुल है, कॉलगेट, पामुलिव है ऐसी पचास से जादा विदेशी कमपनिया साबून बनाके बेच रही है अलग-अलग नाम से, लाइफ बॉय, लक्स, लिरिल, रेक्सोना, पियर, स्कैमे, पामुलिव, डव, जॉनसन एंज जॉनसन, बेबी सोफ वगरा वगरा ये सब साबून विदेशी कमपनियों के हैं, इसमें कोई टेकनॉलोजी नहीं है आप मुझे बताइए, आलू से चिप्स बनाना कौन नहीं जानता इस देश कौन सा ऐसा परिवार है, जिस परिवार की मा या बेहन या बेटी, आलू से चिप्स नहीं बना सकती और उसको बनाने के लिए, अमेरिका से कमपनी आई है, पेपसी कोला वो चिप्स बना के बेचती है, टमाटर से चटनी बनाना, ऐसा कौन सा हाई टेक काम है, जिसको हमारे घर में कोई नहीं कर सके और टमाटर की चटनी बना कर बेचने के लिए, हमारे देश में विदेशी कमपनी है इसी तरह से आम का अचार डालना कौन से ऐसी खास बात है जिसके लिए विदेशी कमपणी की जरुरत है शाका पत्नम में मैं व्याक्यान देने गया था तीन साल पहले तो जिस सज्जन के घर में मैंने खाना खाया था उन्होंने बीस साल पुराना आम का अचार मुझे खिलाया था तो वो लगता था कि ये बीस साल सुरक्षित कैसे है तो मैंने बार बार पूचा तो उनने का कुछ साधरन सी बात है तेल डाला है, फिर मैथी दाना डाला है फिर उसमें और रसोई घर में उपलब्द जो आयरुवेदिक चीज़े हैं वो डाली है उसी से 20 साल सुरक्षित है विदेशी कंपनी को तो उतनी सुरक्षा होई नहीं पाती वो तो 2-3 साल में उनका आम का अचार खराब हो जाता है और जातर विदेशी कंपनीों के आम के अचार के पैकेट पे लिखा रहता है कि 3 महीने से 6 महीने में खा के इसको खतम कर दीजे नहीं तो बेकार हो जाए कौन सी टेकनालोजी उनके पास है जो आम का अचार बेच रहे हैं या बोतल में पानी भरके यहां बेच रहे हैं या जूते चपल बनाकर बेच रहे हैं या डबल रोटी पाव रोटी बनाकर या बिस्किट बनाकर या ट्रॉफी चॉकलेट बनाकर ये सब शून ने तकनीकी के सामान है, इन में कोई हाई टेकनोलोजी नहीं है, और 90 प्रतिशत से ज़्यादा विदेशी कमपनिया इसी छेत्र में गुसी हुई है, उत्पादन और व्यापार, मैं आपको नाम लेके बताता हूँ, एक बड़ी विदेशी कमपनी है जिसका नाम बाटा, बाटा की मैंने सभी बैलेंश शीट देखी जो भारत सरकार के साथ, इनोंने हस्ताक्शर किये हैं, इनके जो EM-O-EU's हैं, उन में इनोंने जो टेकनोलोजी लाने की बात कही है, वो क्या? जूते बनाने की टेकनोलोजी, मोजा, मोजा आप समस्ते हैं, जूते के अं पर्स, वालेट वगेरा आदी आदी तो यह बाठा कमपनी बनाती है। इसमें एक भी सामन हाइटेक नहीं है। इसी तरह से एक कमपनी हैं, बुक बॉन्ड जो ब्रिटिश कमपनी है। इन्होंने बोला कि हम हाइटेक हिंदुस्तान में लाएंगे। कुछ नहीं है। चाय को दब्बे में पैक करके भारत में बेच रहे हैं। कोई उसमें टेकनोलोजी ने। चाय भारत के खेतों में पैदा हो रही है। हमारे किसान उसे पैदा कर रहे हैं। उसको तोड़ने का काम हमारे मजदूर कर रहे हैं। सुखाने का काम मजदूर कर रहे हैं। बस उस चाय को और वो खरीद के डबَّाबंद करके भारत में बेचना है इसमें कौन सी टेकनोलोजी है डब्बा बनाना कोई हाई-टेक ऐटम थोड़ी होता है और डब्बा बनाके उसमें चाई पेक करना कोई हाई-टेक बात थोड़ी होती है एक कम्पनी है, कैटबरीज वो चॉकलेट बनाती है, बिस्किट बनाती है और आइस क्रीम बनाती है ये तीनों जीरो टेकनोलोजी के आइटम है फिर एक कंपनी है, कॉलगेट पामुलिव ये टूथ पेस्ट बनाती है, टूथ ब्रश बनाती है टूथ पाउडर है, साबून है, शेविंग क्रीम है ये सब जीरो टेकनोलोजी के आइटम है फिर एक अमेरिकन कंपनी है, कॉर्न प्रोडक्ट्स वो भारत में दही बना के बेचती है अब अब बताओ, दही बना के विदेशी कंपनी बेचे और वो कहें, ये हाइटक आइटम है हम में से किसको नहीं आता दही बनाना और हमारा दही तो विदेशी कंपनी से अच्छा होता है विदेशी कंपनी का दही कैसा होता है आप में से कभी कोई अमेरिका अगर गए हो या यूरोप गए हो, तो वहाँ दही के लिए पाउडर आता है, उस पाउडरों को पानी में गोल के पी जाते हैं, ना वो दही होता है, ना ताक होती है, ना मजगे होता है, ना दही होता है, ना तक्रम होता है, ना दही होता है, वो बीच की कोई चीज होती है, उसमें कुछ के लोग जो सालों साल से हजारों साल से दही बनाने वाले लोग श्री क्रश्न के देश के लोग तो दही वाले ही होंगे ना श्री क्रश्न की तो सारी कहानी दही से शुरू होती है अब श्री क्रश्न के देश के लोग दही बनाने के लिए विदेशी कंपनी को बुलाएं तो यह तो श्री कृष्ण का अप्मान है। एक कमपनी है हमारे देश में, वो सौंदेर प्रसादन की चीज़ें बेचती है, ड्यूफार उसका नाम है, कोई उसमें हाइटेक नहीं है। इसी तरह से फिसकर्स है, फन स्कूल है, जर्नल इलेक्ट्रिक है, जौफरी मैनर्स है, ग्लैक्सको है, गौडफरे फिलिप्स है, ऐसी हमारे देश में, एक दो नहीं हजारों हजारों कमपनियां हैं, जिनकी लिस्ट है पूरी, जो स्चुन तकनीकी के सामान हीं बना कर बेच रही हैं, कोई हाइटेक सामान नहीं हैं। दस प्रतिशत कमपनियां ऐसी हैं विदेशों की, जो भारतिये कमपनियों से कुछ समझोते करके, थोड़ा बहुत टेकनोलोजी के सामान बनाती हैं। जैसे कार बनाने वाली कुछ कमपनियां हैं। मोटर बनाने वाली, बस बनाने वाली कमपनियां हैं। एक है ना अशोक लीलेंड तो अशोक तो भारत की कमपनी है लीलेंड तो ब्रिटेन की कमपनी है इसी तरह से आपने मोटर में देखा होगा मारूती सुजुकी अब तो वो पूरी विदेशी हो गई पहले आदा आदा था कुछ टेक्नोलोजी वो लाते हैं वो दस प्रतिशत क हिस्सा है और उसमें भी वो भारत में कुछ नहीं बनाते हैं ध्यान रखिए वहां से बना बनाया इंजन लेके आते हैं भारत में सिर्फ उसको फिट करके बेचे